Hello everyone, welcome to my channel once again. तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर बिल्कुल कीजिएगा। तो आज की मेरी ये जो वीडियो है ना, मेरे उन सारे सपोर्टर्स के लिए जिन्होंने मुझसे मेरे ढोकले की रेसिपी मांगी थी। तो ये रहा रेसिपी, स्टार्ट करते हैं। सुधा का ले लिया मैंने दही, हाफ हाफ कप दही लिया, जी हाँ एक कप, और हाफ हाफ कप पानी मैं ऐड कर रही हूँ, मतलब एक कप दही एक कप पानी, और उसको अच्छे से मिक्स करना है। फिर मैं ले रही हूँ फॉर्च्यून का बेसन, दो कप बेसन मैंने ले लिया है और उसको मैंने उस दही वाले पानी में ऐड किया। फिर
हाफ़ टी स्पून नमक and one by fourth teaspoon हल्दी पाउडर डालकर बैटर इस तरह से मैंने रेडी कर लिया है। आप चाहे तो चिली पाउडर भी ऐड कर सकते हो। अब इसको ढककर आधे घंटे के लिए बिल्कुल आराम से रख देना है मिनिमम। एंड इसी बीच में मैं अपने बर्तन को रेडी कर रही हूँ। जो भी बर्तन है आपको ग्रीस करना है अच्छे से। मेरे पास तीन इंच का केक टिन है तो मैंने इसको रेडी कर लिया और मैंने कढ़ाई में इसको बनाना है। तो मैंने कढ़ाई में पानी और स्टैंड डालकर इसको गर्म होने के लिए छोड़ दिया है। आप मोमो या इडली का बर्तन भी यूज़ कर सकते हो। जैसे पानी बॉयल होगा, आधा चम्मच बेकिंग सोडा और दो सैचेट्स मैंने डाले हैं इनो के। अगर आप एक कप बेसन में बना रहे हो तो एक ही इनो का सैचेट जाएगा। तो इसको एक ही डायरेक्शन में घुमाना है और बिना देरी किए हुए इसको फिर से आपको बर्तन में डाल देना है। जी हाँ, ये देखिए मैंने डाल दिया और खौलते हुए पानी में आपको इस बर्तन को रख देना है और ढक्कन से अच्छे से कवर करके आधे घंटे के लिए बिल्कुल भूल जाना है। एंड गाइस, आधा घंटा हो चुका है, मेरा dhokla भी रेडी है। मैंने चेक कर लिया टूथपिक से। अब इसके सिरके को यानी रस बनाने की बारी है। तो डेढ़ मीडियम साइज़ के मैंने नींबू का रस लिया है, आधा टीस्पून सरसों पाउडर, चार हरी मिर्च, बहुत स्पाइसी थे तो मैंने चार ही यूज़ किया, करी पत्ते, आधा टीस्पून नमक डाला और तीन बड़े चम्मच तीन टेबल स्पून शुगर ऐड किया है, ढाई सौ एम एल पानी। जी हाँ, देखिए ये बॉयल आ चुका है, थोड़ा और पानी की ज़रूरत लगी मुझे।
तो मैंने और 500 हंड्रेड एम एल ऐड कर दिया पानी। अब देखिए पानी खौल चुका है, मतलब हमारा रस जो है वो रेडी हो चुका है। अब अच्छे से आप कट करके भी डाल सकते हो। मैंने टूथपिक से जो है ना होल बना लिए, तो ऐसे आपको डालना है। अगर ज़्यादा लगे पानी तो निकाल सकते हो, फिर इसकी ज़रूरत होगी आप डाल देना। तो पूरा पानी ओवरऑल मैंने डाल दिया क्योंकि ये सोक कर लेता है दस पंद्रह मिनट में। और इसको क्लिंग रैप से मैंने जो है ना फ्रिज में ठंडा होने के लिए कवर करके डाल दिया। ये देखिए बिल्कुल डेढ़ से दो घंटे लगते हैं। टोटली कितने अच्छे से ये जो है ना सोक्ड हो चुका है। अकॉर्डिंग टू योर नीड्स आप स्लाइस निकालो और आप देख सकते हो फ्रेंड्स ये कितने अच्छे से जालीनुमा dhokla बन चुका है हमारा। जी हाँ, बहुत स्पंजी है। तो जब भी मन करे घर पे ढोकले खाने का, आज से बनाना स्टार्ट कीजिए। इमली की चटनी के साथ मैंने इसको सर्व किया है, ये भी मैंने घर पे ही बनाया है, अच्छा लगता है। तो बताइए खाकर कैसा बना।